हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? और आज हम बात शुरू करने वाले हैं जेड क्लासेस का AGRICULTURE से टॉपिक भारत में मृदा संसाधन का। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत में मृदा संसाधन के अंदर हम जानेंगे कि भारत में कौन-कौन सी मृदाएँ पाई जाती है, किस प्रकार की मृदाओं में किस प्रकार की मात्रा में कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं, कौन सी फसल उनमें उगाई जाती है और किस क्षेत्र में उगाई जाती है। ऐसे ही कुछ टॉपिक के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो पहले हम टू द पॉइंट शुरू करते हैं पीडीएफ के द्वारा। प्रकृति में मिट्टी यानी मृदा सबसे महत्वपूर्ण नवीकरणीय योग्य प्राकृतिक संसाधन है। यह पौधों के विकास का माध्यम भी है जो पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीवों का पोषण करती है। मृदा एक जीवित तंत्र है, लेकिन कुछ सेंटीमीटर गहरी मृदा बनने में लाखों समय लग जाते हैं। इस, इस लाइन को मैं थोड़ा ऐसे समझा देता हूँ कि पहले चार पॉइंट पाँच अरब करोड़ साल पहले पृथ्वी का ओरिजिन हुआ था, यानी कि पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी। पृथ्वी की उत्पत्ति के समय क्या थी, यहाँ पर चट्टानें थी हर जगह, और उस समय केवल अम्ल वर्षा हो रही थी। ये अम्ल वर्षा चट्टानों को महीन बारीक कणों में तोड़ रही थी और ये बारीक कण और बारीक कणों में टूटकर मिट्टी यानी मृदा का रूप ले रहे थे। तो इस प्रकार कुछ सेंटीमीटर गहरी मृदा बनने में लाखों समय लग जाते हैं। इस लाइन के बारे में मृदा बनने की प्रक्रिया में उच्चावच, जनक शैल अथवा संस्तर शैल, जलवायु, वनस्पति और अन्य जैव पदार्थ और समय मुख्य कारक है। अनेक तत्वों जैसे तापमान परिवर्तन, बहते जल की क्रिया, पवन, हिमनदी और अपघटन क्रियाएँ आदि मृदा बनने की प्रमुख प्रक्रियाओं में योगदान देती है। मृदा में होने वाले रासायनिक और जैविक परिवर्तन भी महत्वपूर्ण है। मृदा जैव और अजैविक दोनों प्रकार के पदार्थों से निर्मित है। This is the main thing कि मृदा का <clears throat> जैव और अजैव दोनों प्रकार के पदार्थों से निर्मित है। अब हम बात करते हैं मृदाओं का वर्गीकरण। मृदाओं का जो वर्गीकरण है वो किस आधार पर किया गया है? तत्वों को, उनके रंग, गहराई, आयु और उनके रासायनिक और भौतिक आधार पर। और हमें भारत के अंदर कौन-कौन सी किस प्रकार की जो मृदाएँ पाई जाती है और वो मृदाओं का निर्माण कैसे होता है, ये हम पढ़ने वाले हैं। तो हमारे भारत में पाँच प्रकार की मृदाएँ पाई जाती है। आपके AGRICULTURE के इस पार्ट से बहुत उपयोगी है और इस मृदा वाले सेशन से तो बहुत ज़्यादा ही क्वेश्चन बनते हैं। तो आप पहले देख लीजिए, जलोढ़ मृदा यानी काली मृदा भी कहते हैं इसे, ब्लैक सॉइल, लेटराइट मृदा, मरुस्थलीय मृदा यानी डेजर्ट सॉइल, लाल और पीली मृदा रेड येलो सॉइल और वन मृदा। ये जो पाँच प्रकार की मृदाएँ हमारे भारत में पाई जाती है। भौगोलिक स्थिति के आधार पर इनका अलग-अलग वर्गीकरण हम करेंगे, कैसे पोषक तत्व और कैसे इनके अंदर फसलें बोई जाती है ये हम देखेंगे। तो चल पहले चलते हैं जलोढ़ मृदा की तरफ। ठीक है दोस्तों, जलोढ़ मृदा जैसे नाम से स्पष्ट होता है, इसके पहले मैं थोड़ा बता, बता देता हूँ जलोढ़ मृदा का निर्माण कैसे होता है। जब नदियाँ अपने बहाव के साथ डेल्टाई क्षेत्र में एक जैसे बहाव के साथ कुछ कण, महीन कण लेके आती है, यानी कि बहाव के साथ बजरी लेके आती है नॉर्मली, तो वो होता क्या है कि ये बहाव के साथ आई हुई मृदा ही जलोढ़ मृदा है, यानी जल के साथ लाई हुई मृदा।
टू द पॉइंट बात करते हैं, यह मृदा विस्तृत रूप से फैली हुई है और यह देश की महत्वपूर्ण मृदा है। भारत का संपूर्ण उत्तरी मैदान जलोढ़ मृदा से बना हुआ है। इस बात पर मैं थोड़ा बता देता हूँ कि भारत के उत्तर में सबसे पहले क्या है? जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और यहाँ पर क्या है? नदियाँ। और भारत की सबसे बड़ा जो ड्रेनेज सिस्टम बनता है यानी नदी तंत्र बनता है वो बनता है सिंधु का, गंगा का बनता है एक तो, फिर एक बनता है ब्रह्मपुत्र का, जो सबसे बड़ा नदी तंत्र है, ड्रेनेज सिस्टम है। तो ये नदियाँ आपस में बजरी लाती रहती है भूमि का कटाव कर कर और वहाँ पर निक्षेपित यानी कि डेल्टाई क्षेत्र पर निक्षेप कर देती है यानी जमाव कर देती है। तो ऐसे इसका निर्माण होता है जलोढ़ मृदा का। अब एक और बात है, यहाँ पर एक सिंपल सी लॉजिकल बात है कि अगर ये नदियाँ बहा कर ले आ रही है जिस न, जिस मिट्टी को, तो वो उपजाऊ तो होगी, और उपजाऊ होगी तो वहाँ पर एक इम्पोर्टेंट फसल तो हम बोएँगे ही। जो बोएँगे फसल वो बोएँगे फसल जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी है, यानी कि मूलभूत आवश्यकता भी समझ सकते हैं उससे। तो अब हम टू द पॉइंट की बात करते हैं। महत्वपूर्ण यह यह मृदाएँ हिमालय के तीन महत्वपूर्ण नदी तंत्र सिंधु जैसे मैंने बताया, और राजस्थान व गुजरात एक तक विस्तृत है, मतलब यहाँ तक फैली हुई है राजस्थान और गुजरात तक। पूर्व तटीय मैदान विशेषकर महानदी, गोदावरी, देख लो आगे, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के डेल्टा भी जलोढ़ मृदा से बने हैं। ठीक है, जलोढ़ मृदा, जलोढ़ मृदा में रेत, सिल्ट, मृत्तिका के अनुपात पाए जाते हैं। जैसे हम नदी के मुहाने से घाटी के ऊपर की ओर जाते हैं, यानी कि नदी के मुहाने से, जैसे मैंने ये एक वेली बना दी, एक घाटी बना दी, नदी के मुहाने से हम घाटी के ऊपर जब जाएँगे तो नदी के मुहाने पर तो बारीक कण और घाटी के ऊपर बड़े कण हमें मिलेंगे। ये बात है। मृदा के कणों का आकार बढ़ता चला जाता है। जैसे जैसे हम जैसे नदी के मुहाने से अपन घाटी की तरफ चले जाते हैं, यानी कि नीचे से ऊपर की ओर, तो यहाँ पर मृदा के कणों का आकार बढ़ता चला जाता है। नदी की घाटी के ऊपर भाग में जैसे ढाल वाले भाग के समीप मोटे कण वाली मृदाएँ पाई जाती है। ठीक है, कणों के आकार या आकार व घटना मृदाओं की पहचान उनकी आयु से भी की जा सकती है। इसके आधार पर जलोढ़ मृदा दो प्रकार की होती है। आयु के आधार पर मृदा कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, बांगर मृदा और खादर मृदा। बांगर मृदा को क्या कहते हैं? बांगर मृदा को कहते हैं पुराना जलोढ़ और खादर मृदा को नया जलोढ़। ठीक है, ये मैं आपको बाद में डिटेल में बता दूँगा। जलोढ़ मृदाएँ बहुत उपजाऊ होती है, जैसे मैंने कहा था कि क्योंकि जल द्वारा <clears throat> नदी अपक्षेप से बन रही है तो उपजाऊ तो होगी। अधिकतर मृदाएँ पोटाश, फास्फोरस, चूना युक्त होती है, जो कि बहुत ही पोषक तत्व जरूरी है फसलों के लिए। और कौन कौन सी फसलें? गेहूँ, देखो एक तो आ गया गेहूँ, देखो सबसे इंपॉर्टेंट फसल गेहूँ है, खाद्यान्न फसल चावल और गन्ना और अन्य अनाज भी है, और दलहन की खेती भी उपयुक्त है। अधिक उपजाऊपन के कारण जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्रों में गहन कृषि भी की जाती है और यहाँ जनसंख्या घनत्व भी अधिक है। सूखे क्षेत्रों में मृदाएँ अधिक क्षारीय होती है। इन मृदाओं का सही उपचार और सिंचाई करके इनकी पैदावार बढ़ाई जा सकती है। इनका सही तकनीक से, उन्नत तकनीक से इनका हाँ, फ़सलों का हम विकास कर सकते हैं और इनको, इनकी जो पैदावार बढ़ाई जा सकती है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो मैं अब मार्क कर देता हूँ कि आपको ये तो नोट करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये इसकी मेन टॉपिक आ गया, ये अंडरलाइन मैंने कर रखा है, अब एक बार चेक कर लीजिएगा, ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है ये वाला, कि यहाँ पर कौन-कौन सी मृदाएँ पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है और कैसे निर्माण होता है, ये चीज़ है। आज हम इतना ही पढ़ेंगे दोस्तों। आपको ये, ये सेशन कैसा लगा आप कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। AGRICULTURE के रिलेटेड टॉपिक के लिए हमने क्लास शुरू कर दी है, लेकिन अभी बोर्ड की व्यवस्था नहीं होने के कारण हम ऐसे ही स्टडी करेंगे। आपको ये सेशन कैसा लगा ज़रूर बताएँ कमेंट कर कर, और चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दीजिए। Thank you so much.